साथियों मिट्टी या ये भूमी हमारे लिए पंच तत्वों में से एक हैं। हम माटी को गर्व के साथ अपने माथे से लगाते हैं। इसी में गिरते हुए खेलते हुए हम बड़े होते हैं। माटी के सन्वान में कोई कमी नहीं है। माटी की एहमियत को समझने में कोई कमी नहीं है। कमी इस बात को स्विकारने में हैं कि मानव जाती जो कर रही हैं। उससे मिट्टी को कितना नुक्सान हो रहा है। उसकी समझ का एक गैप रह गया है। और अभी सद्गुरु जी कह रहे थे कि सबको पता है समस्या क्या है। हम लग जब छोटे थे तो सिलेबस में किताब में पाठ्यक्रम के में एक पाठ पढ़ाया जाता था। गुजराती में मैंने पढ़ा हैं बाकियों ने अपनी भाषा में पढ़ा हो शायद। कहीं रास्ते पर एक पत्थर पढ़ा था। लोग जा रहे थे। कोई गुशा कर रहा था। कोई उस पर रात मार देता था। सब कहते थे किसे ने पत्थर रखा कहां से पत्थर आया है दे समझते नहीं वगरे। लेकिन कोई उसको उठाकर के साइड में नहीं रखता था। एक सज्जन निकले उठान को लगा कि तुलह भाई सद्गुरु जैसा कोई आ गया होगा। हमार यहां युदिश्टिज और दुर्योधन के भेद की जब चर्चा होती है। तो दुर्योधन के भिषे होगा छाता है तो यह ही कहता है कि जानामी धर्म नच में प्रवृत्य मैं प्रवृत्य नहीं मैं नहीं कर सकता हूं। सथ्य कैया मुझे वालूम हैं लेकि मैं उस रास्ते पर नहीं चल सकता हूं। तो समाज में जब ऐसी प्रवुत्ति बढ़ जाती है तो ऐसा संकर राता है तो एक सामुही का भ्यान से समस्याओं के समाधान के लिए रास्ते खोजने होते हैं मुझे खुशी है कि बीते आठ वर्षों में देश ने मिट्टी को जीवंद बनाए रखने के लिए निरंतर काम किया है मिट्टी को बचाने के लिए हमने पाँच प्रमुख बातों पर फोकस किया है पहला मिट्टी को केमिकल फ्री कैसे बनाए दूसरा मिट्टी में जो जीव रहते हैं जिने तकनीकी भासा में आप लोग स्वाइल और्गनिक मेटर कहते हैं उन्हें कैसे बचाए और तीसरा, मिट्टी की नमी को कैसे बनाए रखे, उस तक जल की उपलब्दता कैसे बढ़ाए चोथा, भूजल कम होने की वज़ से, मिट्टी को जो नुक्शान हो रहा है, उसे कैसे दूर करे और पांचवा वनों का दाइरा कम होने से मिट्टी का जो लगातार शर्म हो रहा है उसे कैसे रोखे